तो चलिए आज हम करते हैं क्लास सेवन्थ मैथ्स का चैप्टर रैशनल नंबर्स का एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से आना चाहिए, तो आपने इसको ध्यान से देखना, ठीक है, आराम से समझ में आ जाएगा। लिखा है draw the number line and represent the following rational numbers on it. तो यहाँ पर हमारे पास कुछ रैशनल नंबर्स यहाँ पर गिवन है हमको, हमने इनको नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट करना है, इनको हमने नंबर लाइन के ऊपर दिखाना है। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट पार्ट पर चलते हैं। यहाँ पर हमारे पास में थ्री अपॉन फोर, ठीक है। तो ये इस नंबर को ना हमने, इस रैशनल नंबर को हमने नंबर लाइन के ऊपर दिखाना है। तो यहाँ पर हम बनाते हैं एक नंबर लाइन, ये बना लिया हमने नंबर लाइन। तो सबसे यहाँ पर जीरो लगा लेते हैं बीच में, फिर यहाँ पर one two three four five six seven eight, यहाँ पर one two three four five six seven eight minus में ना, इस तरफ प्लस में होते हैं, इस तरफ माइनस में होते हैं। अब हमने देखा कि नीचे कितना है, यहाँ पर थ्री एंड फोर हमने देखा, तो थ्री एंड फोर में से कौन सा नंबर बड़ा है? फोर बड़ा होता है ना। थ्री एंड फोर को देखोगे तो फोर ये बड़ा नंबर है, तो यहाँ पर फोर कट लगा लीजिए नंबर लाइन के ऊपर, वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पर लिख लो वन टू थ्री फोर। अब हमने देखा कि नीचे कितना लिखा हुआ है, नीचे डिनोमिनेटर में कितना है, फोर है, तो सबके नीचे लगा लो फोर, फोर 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 फोर। अब फोर अपॉन फोर कितना होता है, वन होता है, तो इसको हम वन भी लिख सकते हैं, यहाँ पर वन भी लिख सकते हैं, करेक्ट। हमने देखा कि हमारे पास में कितना है, थ्री अपॉन फोर है, एंड थ्री अपॉन फोर तो यहाँ पर हमको मिल गया, तो ये हो गया हमारा थ्री अपॉन फोर। तो हमने थ्री अपॉन फोर को जब नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट किया तो इस प्रकार से ये रिप्रेजेंट, ठीक है। तो ये आ गया हमारे फर्स्ट पार्ट का सोल्यूशन, है ना। चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चन का सेकंड पार्ट। क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में हमने फाइव अपॉन माइनस थ्री को ना नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट करना। अब देखो यहाँ पर नीचे यहाँ पर डिनोमिनेटर में माइनस लगा हुआ है, हम इस माइनस को ऊपर भी शिफ्ट कर सकते हैं या यहाँ पर बीच में सामने भी लिख सकते हैं। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे इस माइनस को ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। इस प्रकार से आपने माइनस को अगर नीचे तो उसको ऊपर शिफ्ट करना है। अब नंबर लाइन पे चलते हैं, नंबर लाइन के ऊपर इसको रिप्रेजेंट करना है, तो क्या लिखेंगे, पहले जीरो लिखेंगे। इससे पहला वाला नंबर हमारे पास में पॉजिटिव था तो हमने जीरो के राइट हैंड साइड की तरफ को नंबर्स बनाए थे, है ना। अब ये जो नंबर है ये माइनस वाला नंबर है, तो हम जीरो के लेफ्ट हैंड साइड की तरफ को नंबर को बनाएंगे, नंबर को लिखेंगे। हाँ, अब देखो फाइव एंड थ्री में से कौन सा नंबर बड़ा होता है, फाइव बड़ा होता है ना, तो हम फाइव कट्स यहां पर लगा लेंगे, one two three four five, ठीक है। आपने याद रखना है कि आपने इनको इक्वी डिस्टेंस पर लगाना है। थोड़ा और बना लो, एक दो और बना लो, चलो ऐसे बना लो, पर फाइव तो कम से कम बनाने पड़ेंगे हमको, क्योंकि इसमें से बड़ा नंबर कौन सा, फाइव है, ठीक है। अब नीचे कितना लिखा है, थ्री लिखा है ना, नीचे थ्री लिखा है, इसको याद रखना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे minus one, minus two, minus three, क्योंकि हमारा माइनस वाला नंबर है तो हम माइनस की तरफ को नंबर लिखेंगे, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, ऐसे लगा लेंगे। अब नीचे यहाँ पर डिनोमिनेटर में कितना है, थ्री है, तो सबके नीचे थ्री लगा लो, थ्री लगा लो।
सबके नीचे हमने थ्री लगा दिया। अब देखो माइनस थ्री अपॉन थ्री तो माइनस वन हो जाएगा, इसको भी याद रखना है। माइनस सिक्स अपॉन थ्री कितना हो जाएगा? माइनस टू हो जाएगा, क्योंकि हम थ्री से सिक्स को डिवाइड करेंगे तो टू आता है और माइनस भी तो माइनस टू हो जाएगा। थ्री से थ्री को डिवाइड करते हैं वन आता है तो यहाँ पर आगे माइनस है तो माइनस वन भी हो जाएगा। तो हमने इसको इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर दिया। अब हमें ढूंढना क्या है? हमें ढूंढना है माइनस फाइव अपॉन थ्री तो हमें मिल गया माइनस फाइव अपॉन थ्री ये रहा। ये हो गया माइनस फाइव अपॉन थ्री तो देखो, हमने माइनस फाइव अपॉन थ्री को, हमने माइनस फाइव अपॉन थ्री को नंबर लाइन के ऊपर जब रिप्रेजेंट किया तो ये, वो यहाँ पर आया। यहाँ पर ये minus five upon three number line के ऊपर रिप्रेजेंट होता है ना। तो ये आ गया हमारे सेकंड पार्ट का फाइनल आंसर। तो चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चन का थर्ड पार्ट। क्वेश्चन के थर्ड पार्ट में हमारे पास में है माइनस सेवन अपॉन फोर। हमने इसको नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट करना है, तो ये बना लिया हमने नंबर लाइन। माइनस वाला नंबर है तो जीरो के लेफ्ट हैंड साइड की तरफ को नंबर आएगा ये, है ना। तो ये जीरो है, फिर यहाँ पर लगा लेते हैं one two three four five six seven, ऊपर यहाँ पर सेवन, सबसे यहाँ पर बड़ा नंबर सेवन तो दिखाई दे रहा है, तो कम से कम सेवन तो बनाना ही पड़ेगा। एक दो और बना लेते हैं ना। तो यहाँ पर लिखते हैं वन, क्योंकि माइनस वाला नंबर तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, minus nine, ये लिख लिया। नीचे फोर है तो सबके नीचे फोर लगा लेंगे, फोर लगा लेंगे, सबके नीचे फोर लगाएंगे, ठीक है। अब फोर अपॉन फोर यहाँ पर माइनस फोर अपॉन फोर दिखाई दे रहा है तो माइनस वन हो जाएगा, माइनस एट अपॉन फोर हो जाएगा माइनस टू। हमने ढूंढना है माइनस सेवन अपॉन फोर, तो ढूंढो कहां पर है, ये मिल गया हमको माइनस सेवन अपॉन फोर, तो ये हमारा माइनस सेवन अपॉन फोर ये आ गया, तो रिप्रेजेंट हो गया माइनस सेवन अपॉन फोर इस नंबर लाइन के ऊपर आराम से, है ना। अब हम करते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में हमारे पास में है सेवन अपॉन एट। इस बार ये पॉजिटिव नंबर है, प्लस वाला नंबर है, माइनस में है नहीं, तो जो नंबर आएगा वो जीरो के राइट हैंड साइड की तरफ को रिप्रेजेंट होगा नंबर लाइन के ऊपर। तो यहाँ पर हम बना लेंगे जीरो, फिर सेवन और एट में से एट बड़ा है तो एट यहाँ पर इक्वल डिस्टेंस पर हम मार्क कर लेते हैं, है ना। एट मार्क्स बना लेते हैं नंबर लाइन के ऊपर इक्वल डिस्टेंस पर, इस प्रकार से इक्वल डिस्टेंस पर बनाना है ये मार्क्स, हाँ बराबर दूरी पर बनाना है। तो one two three four five six seven eight nine ten ऐसे बना लिया हमने। अब नीचे कितना है, नीचे तो एट है तो सबके नीचे एट लगा लो, डिनोमिनेटर में एट है तो एट लगा लो नीचे सबके, ऐसे बना लिया हमने। अब ढूंढा हमने सेवन अपॉन एट कहाँ मिलेगा, अरे मिल गया आराम से यार, सेवन अपॉन एट यहाँ मिल गया हमको, है ना, सेवन अपॉन एट मिल गया यहाँ पर। तो हमने देखो सेवन अपॉन एट को नंबर लाइन के ऊपर जब रिप्रेजेंट किया तो यहाँ पर आ गया, है ना, सेवन अपॉन एट यहाँ पर आ गया, रिप्रेजेंट हो गया नंबर लाइन के ऊपर। तो ये आ गया हमारे फोर्थ पार्ट का फाइनल आंसर। तो यहाँ पर जो ये हमारा क्वेश्चन है कंप्लीटली सॉल्व हो गया। हाँ?